जैस्त्री कृष्णा दोस्तों जैस्त्री राम आज इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि घर के छट पर हनुमान जी का जंडा लगाने से क्या होता है अगर आप भी चाहते हैं कि आपके घर में बेसुमार धन दौलात आए तो इस वीडियो को अंध तक जरूर सुने दोस् इलिए वीडियो में अंत तक बने रहें और वीडियो प्रारम्व करने से पहले आप से एक निवेदन है यदि आप चैनल में पहली वार जुड़ रहे हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तो आए दोस्तों जानते हैं कि छट में हनुमान जी का जंडा ल या किसी देवी मा की धोजा हो वहलाल पीली अत्वा सफेद रंकी हो तो दोस्तों जिनके घरों में धोजा सदेव लहराती हैं उनके जीवन में सदेव उन्नती होती है तरक्की होती है आपके घर में किसी तरह की बुरी दृष्टी नहीं पड़ती है सभी प्रकार की नकारा आत्मक्ता आपके घर से दूर रहती है। इसलिए अपने घर के ऊपर ध्वजा अविस्स ही लगाना चाहिए। और उसके साथ एक चौपाई अपने घर के मुख दरवाजे के पास यदि लिखा दे तो और भी अच्छा होगा। वैच चौपाई हैं मंगल भवन अमंगल हारी द्रवहु सुदसरत अजिर विहारी। अगर यह चौपाई आप अपने घर के मुख दरवाजे के पास निखाते हैं तो आपके घर में सदैव मंगल ही मंगल होगा। क्योंकि जो भगवान मंगल करते हैं और अमंगल का हरण करते हैं वह भगवान हमारे घर में भी सदैव मंगल ही मंगल करेंगे। इसलिए दोस्तों अपने घर के छट पर ध्वजा लगाएं और घर के मुख दरवाजे के पास चौपाई लिखवाएं और वह चौपाई काउन से लिखवाना हैं मंगल भवन अमंगल हारी द्रवह सुदसरत अजीर विहारी। दोस्तों अधिकतर घरों में दो दरवाजे होते हैं एक तो हो गया बाहरी दरवाजा जो बाौंडरी में बनवाया जाता है और एक है फाइनल दरवाजा जिसके दौरा आप घर के अंदर प्रवेश करते हैं तो अहां दिवाल पर आपको संख चक्र और तिलक वनवाना चाह दोस्तों जिस घर के सामने चक्र होता है उस घर की ओर आने वाले सारी निगेटिव उर्जा को चक्र काट कर समाप्त कर देता है जिससे आपके घर में सदै पोजिटिव इनर्जी बनी रहती है परंत दोस्तों इस बात का भी विशेश ध्यान रखें जो आप संक चक्र और तिलक बनवाए वह तावे की धातु का होना चाहिए क्योंकि यह धातु सर्वस्रेष्ट मानी जाती है और अगर तावे से नहीं बनवा सकते तो फिर इस टील का भी बनवा सकते हैं परंत अगर के सभी वास्तु दोस्त दूर हो जाते हैं दोस्तों जिनके घर में संख होता है उनके घर में कभी भी धन धानने की कमी नहीं होती है अगर आप अपने घर के सामने संख चक्र और तिलक लगाते हैं तो आपके घर की सारी नकारात्मक उर्जा समाप्त हो जाएगी और आपका जीवन सुखमय हो जाएगा अब दोस्तों यह जान लेते हैं कि जंडा कब और कैसे अपने घर के उपर मुख्य द्वार के पास लगाएं तो मित्रों जंडा लगाने का सबसे अच्छा दिन मंगलवार का दिन माना जाता है मंगलवार के दिन आप ध्वजा लेकर हनुमान जी के मंदिर में जाएं पुरुस वर्ग के लोग हनुमान जी को सिंदूर चड़ाएं लड़ों का भोग लगाएं और ध्वजा को हनुमान जी के चरणों को असपर्स करा कर लाएं और उस ध्व उन्हें प्रणाम करें, उन्हें प्रसाद का भोग लगाएं, और मंदिर के आसपास जंडा मिल जाएं, तो उसे खरीद कर लाएं, और अपने घर के उपर लगाएं, दोस्तों, यह सब चीजें हर हिंदूओं के घर में होना चाहिए, क्योंकि यह बहुत ही अधिकसुभ माने जाते हैं, यह कोई आज के बरतमान समय की परंपरा नहीं है, यह परंपरा अनाधिकाल से चली आ रही है, और यदि आप इसका पालन करते हैं, तो निश्चिति आपको इसका लाब प्राप्त होगा, मन में विश्वास रखें, भगवान के प्रति, स्रद्धा भाव रखें, आपके जीवन से सभी संकट दूर हो जाएंगे, दोस्तों आसा करते हैं, यह छोटी सी वीडियो देखकर, आपको बहुत ही जानकारी प्राप्त ही होगी, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए, जै स्री कृ राधे, राधे